नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आए कि केंद्रीय कर्मचारियों के लिए बड़ी खुशखबरी है। इस महीने की सैलरी के साथ मिलेगा अड़तीस हजार छह सौ बानवे रुपये का एरियर। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुंच के। तो करते वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारियों के लिए होली का त्यौहार जबरदस्त रहने वाला है। केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनरों के लिए बेहद अच्छी खबर है। लंबे इंतजार के बाद महंगाई भत्ते में तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी फिक्स हो गई है, यानी अब कर्मचारी और पेंशनरों को चौंतीस प्रतिशत के हिसाब से महंगाई भत्ता मिलेगा। औद्योगिक श्रमिक के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के दिसंबर 2021 के सूचकांक में एक अंक की गिरावट आई है। आपको बता दें कि महंगाई भत्ते के लिए 12 महीने का सूचकांक का औसत तीन सौ इक्यावन दशमलव तीन तीन हुआ है, जिसका औसत चौंतीस दशमलव जीरो चार प्रतिशत है। लेकिन महंगाई भत्ता हमेशा पूर्णांक में दिया जाता है, यानी जनवरी 2022 में कुल महंगाई भत्ता चौंतीस प्रतिशत मिलना तय है। दोस्तों, इस समय कर्मचारियों को इकतीस प्रतिशत महंगाई भत्ता पहले से ही मिल रहा है, लेकिन आपको बता दें कि जनवरी 2022 में तीन प्रतिशत और महंगाई भत्ते का फायदा मिलेगा। 7thpaycommission की सिफारिश के मुताबिक बेसिक सैलरी पर ही महंगाई भत्ते का भुगतान किया जाता है। उम्मीद है कि मार्च में ही इसका ऐलान हो सकता है। दरअसल चुनाव के चलते आचार संहिता लगी है और इसलिए सरकार इसका ऐलान नहीं कर पा रही है। सरकार के इस फैसले से 50 लाख से ज़्यादा केंद्रीय कर्मचारी और पैंसठ लाख पेंशनरों को फायदा होगा। इसके बाद अब अगले महंगाई भत्ते की गणना जुलाई 2022 में की जाएगी। दिसंबर 2021 के लिए All India Consumer Price Index for Industrial Workers के आंकड़े जारी कर दिए गए हैं। इन आंकड़ों के मुताबिक दिसंबर में यह आंकड़ा 0.3 अंक गिर के 125.4 अंक पर रहा। नवंबर में यह 125.7 अंक पर था और दिसंबर में 0.24 प्रतिशत की कमी आई है। लेकिन इससे महंगाई भत्ते की बढ़ोतरी पर कोई असर नहीं पड़ा। लेबर मिनिस्ट्री के A I C P I I W के आंकड़ों आने के बाद यह तय हो गया है कि इस बार महंगाई भत्ते में तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी होगी। लेबर मिनिस्ट्री के आंकड़ों के मुताबिक नवंबर 2021 में A I C P I I W सूचकांक में 0.8 प्रतिशत की तेजी आई थी और यह 125.7 अंक पर पहुंच गया था। इससे साफ हो गया था कि महंगाई भत्ते में तीन प्रतिशत का इजाफा होगा। अब दिसंबर 2021 के आंकड़ों में भले ही मामूली गिरावट आई हो, लेकिन जनवरी 2022 में तीन प्रतिशत की दर से डीए में बढ़ोतरी होगी।
सरकारी कर्मचारियों का डीए अभी इकतीस प्रतिशत है और अब तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी के बाद ये चौंतीस प्रतिशत पर पहुंच जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।